कि मैं एक देश भक्त हुं कि मैंने देश भक्ती के साथ एक टीशर्ट भी पहन रखा है और मैं देश भक्ती के हर प्रोग्राम में मुझे जन्रमामन भी याद है जब हो सारी चीज़े याद हैं पर इधर कुछ दिनों से मेरे दिमाग में कुछ सवाल थे, वो बार बार आ रहे थे, क्या वाकई में, मैंने बैच्पन में काफी गाने सुने थे, पब्लिक है, सब जानती है, बहुत सारे रैलियों में मैंने मोदी जी के रैली में, मैं होती के, और उत्रप्रदेश कर आने व जानती है, जैसे फ्राजनेता बोलते हैं, या का करके एमोशनल ब्लैकमेल होता है, पब्लिक का, अभी बात कर लेजे गरीबी का, तो बार बार मोदी जी के भासरण में हमेशा गरीबी होता है, खले जी के भासरण में माया वती के, क्या ये लोग वाकई में गरीबी जानते जिसे एक एक जिक्र में करता हूं कि अभी हमारी सरकार काती है कि उसने सौ से ज्यादा उपगरा अंतरिच में छोड़ दिये तो बैलगाडी से हम लोग अंतरिच में पहुच गए पर क्या बैलगाडी हुआ कहीं में खतम हो गई क्या बैलगाडी नहीं है अभी आप में जाएए अफटर बुदेच में जाएए धरकंड में जाएए चाथीजगर में जाएए तो आपको भर जेगा बहुच जगा बैलगाडी मिलेंगे तो इसके बाद हमारी सरकार काती है कि हमने फासल भी महालागो किया हमने गरीबियों के लिए काम किया और दूसरी तरफ उनीकी ही रैली में बिना मुवाज़ा दिये हुए फसल काट लिए जाते हैं हर पाच घंटे में एक किसान आत्म हत्या कर रहा है किसान की पूरे साल की आमदनी 6000 रुपे से ज्यादा नहीं पहुच पाई रोजगार में 23-24 करोड लोग जो है काउँ छोड़कर के साहर में ज जल सरच्षण कर दे और उसकी अर उसकी हकीकत कुछ और है पिर एक तरफ काते ही कि सरकार जो है सारे काते देश युवाउं का है दूसरी तरफ हमारे युवा आपस में लड़ रहे हैं जाहे जेनु वह आप रामस pengal ले लिजे चाहे आप वाश्टe बंगाल ले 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 हमारे युवा अपने हीशानीकों पर पत्थर मार रहे हैं हमारे युवा यहीं नहीं पता है egy दूसाहीन है उन्हें यही नहीं पता है कि एक तरफ हमारे प्रधान मंत्री जी पुरी बिश्च में अमेरिका जा करके कहाते हैं कि भारत यूआओ का देश है और हमारे युवा producción अक्ता कि अप्रतान मंतुरी जी को नहीं समझ पा रहे हैं पर उसके भाद पिर अब आप दूसरा ओधाण ले लिए उपका साथ सबका विकास का तो क्या वगए में सबका साथ सबक विकास हो रहा है या इसके जिम्मेदार कौन है कहराना में लोग पलाइन कर गए जात बिसेश को लोग ओड़ देते हैं उत्रप्रदेश में मुस्लिम को हिंदू हिंदू को जात के अधार के ओड़ बड़ रहे हैं तो सबका साथ सबका दिकास कहां से हो पाएगा क्या हमारे राजनेता वा कहीं में धोका नहीं देते पब्लिक को वादे और करके सब्सकर करिए क्या अगर हमने बसपा को ओड़ दिया तो क्या कारेंटी की बसपा बसपा की साथ नहीं चले जाएगी सपा कांगरेस के साथ नहीं चला जाएगी अभी वहाँ पे ले ले लिजिए, स्यूसोना को लोगों ने ओड़ दिया, स्यूसोना का रही है कि हम कांग्रेस के साथ चले जाएंगे, तो क्या हमारे साथ डोमक्रेसी के नाम पे छलावा नहीं होता, चल नहीं होता, हम ओट किसी और मुद्वे पर देते हैं, बाद में वो सारे राजनेता एक जैसे हो जाते हैं, आप चाहे हो दिली की सरकार को ले ले लेजे, चाहे जिसी पर देश को, एक तरफ हम कहते हैं कि गरीबी हम देश, क्या ये राजनेता हमें मूल बिंदू से भटका नहीं रहे हैं, हमारे युवाओं को गुम्रा कर रहे हैं, हमारे बिंदू और मुस्लिम भाईयों को गुम्रा कर रहे हैं, और विकास हम्में नहीं कहा था कि इस विकास का जिम्मेदार कौन है? जो विकास नहीं हुआ, कॉंग्रेश, भाजपा, जो भी है, मेरे हिसाब राजनेता से जिम्मेदार हैं और राजनेता हमें आज भी पीछे चोड़ रहे हैं, वो चाहते नहीं कि हम पढ़े लिखे आगे बढ़े हैं, कभी धर्म के नाम पे हमको बात रहे हैं, कभी जात के अदार पे, कभी जैसे अभी बात चल लिए है कि हमारे यहां एलेक्शन का टाइम है, कोई का रहा है कि हम ल पैसे ले आएंगे कहां से, जो पैसे यह बातने की बात कर रहे हैं, यह माफी बात कर रहे हैं, चोड़ा दिन के अंदर किसानों को माफ हो जाएगा, तो क्या जूटे वादे नहीं हैं, क्या इसलिए यह नहीं जानते हैं कि पब्लिक सब जानती है, अगर पब्लिक सब जान है और हमें पूचना भी चाहिए लेकिन हमें को आज क्या है चाहिए के बाटो और राज करो ते अंधरम नाम पर बाट दिया जा रहा है तो हमारे मोदी जी से चीज को नहीं समझ पा रहे हैं कि हमारे प्रधान मंत्री जी इस दर्द को नहीं सबच पारें कि आज हमें क्या चाहिए हमें जो है जब आप विकास की बात करते हैं आपने नोट बंदी की बात की हमा एक आम पबलिक में आपका पूरा सपोर्ट के नोट बंदी में आज भी आपके उपर भारत की जंता सबसे जादा विश्वा है लेकिन वाकवही में जब प्रधान मंत्री जी देते हैं और आखे नम कर देते हैं तो क्या एनुशनली बलेक मेल करते हैंर यह एकलेज जी नहीं कर रहे हैं माय वती जी बार बार का रहे हैं कि अगर आप ने हमें उट नहीं दिया तो क्या ये डराक राजनेते नहीं कर रहे हैं क्या ये लोग East India Company की तरह काम नहीं कर रहे हैं क्या एक भारत में राकर के भारते एक लोग मेरे मन में तो बहुत सारे सवाल है और इन सारे सवालों का तो जवाब सायद मेरे साब से एक है कि पब्लिक कुछ नहीं जानती है अगर जानती भी है तो कानून की तरह आख में पट्टी वादे हुए जहां नेता क्योंकि भीड है ये लोक तंत्र नहीं कभी कभी लगता है भीड तंत्र है और जो हमारे राजनेताओं दारा कंट्रोल होता है और हो सकता है कि आपके तरफ में भी मेरे मन की तरह होगे एक तरफ हम जो है जब युवाओं को बिलकुल दिसाहिन देते हैं बिलकुल भ्रमित देखते हैं वो अंदोलन के नाम पर अपनी बहु बेटियों की इज़त लूट लेते हैं अपने हिसानिक की बेटी को अल्टीमेटम देते हैं धंकी देते हैं तो बहुत दुख होता है क्य यही राम राज गाधी जी के सपनों का है, क्या इसी के लिए हम लोग इतने सोतंत्र से ग्राम से ना नी मर बे या इसे लोक तंत्र ना हो करके सिर्फ भीड तंत्र है जहां डर है, भय है, असुरच्चा है, जाती है, घरीवी है और मूर्बुर्स सेवाओं का अभाव है, मैं तो यहे बोलूँगा, कि सायद इस सरकार पे बहुत सारे विश्वास हैं, सायद एक खरा उतर पाई, तीन साल को होने को आए हैं, कुछ देर और इंतिजार कर लेते हैं, जै हिंद, जै भारत